राजस्थान में नेता हो या व्यापारी हो, लगातार इन्हें सोशल मीडिया पर जान से मारने की धमकी मिल रही है। आपको बता दें कि loksabha चुनाव के चलते राजस्थान में लगातार नेताओं को जान से मारने की धमकी मिल रही है। दरअसल शिव विधानसभा से पूर्व विधायक आमिन खान और बाड़मेर जैसलमेर से निर्दलीय loksabha प्रत्याशी ravindrasinghbhati को धमकी मिलने के बाद अब एक और धमकी का मामला सामने आया है, लेकिन इस बार धमकी कोई व्यापारी को नहीं बल्कि राजस्थान सरकार के मंत्री को जान से मारने की धमकी दी गई है। आपको बता दें कि भजनलाल सरकार में कैबिनेट मंत्री Babulal Kharadi को जान से मारने की धमकी दी गई है। Babulal Kharadi को आदिवासी राजा 007 नाम के Instagram अकाउंट से धमकी दी गई है। Babulal Kharadi के पीएस ने मामले को लेकर शिकायत दर्ज की। बताया जा रहा है कि धमकी की पोस्ट में धर्म से जुड़ी बातें लिखी गई। इससे पहले भी जनवरी में Babulal Kharadi को धमकी दी गई थी, लेकिन उस समय मामला दर्ज नहीं करवाया गया था। उस समय मामले में police ने एक युवक को आरोपी माना था, जिसके बाद युवक ने नशे की हालत में धमकी देने की बात स्वीकार की थी। साथ ही आरोपी युवक ने माफी भी मांग ली थी और उसे छोड़ दिया गया था। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक Babulal Kharadi को जो धमकी दी गई है उसमें लिखा गया है, राजनीति एक तरफ होती रहेगी, लेकिन तू Babulal Kharadi समय रहते सुधर जा, और समय रहते नहीं सुधरा तो तू थोड़े ही दिन का मेहमान है। फिलहाल police की टीम पूरे मामले की जांच में जुट गई है। ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिए the Nagari news. मैं शेख जूही।